नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। चलिए बात करते हैं कि scholarship का फॉर्म है जो आईटीआई का। बहुत सारे छात्र कह रहे हैं कि उसकी last date बढ़ गई है, तो आप सभी छात्रों को मैं जो है ऑफिशियल वेबसाइट दिखा देता हूं और उसमें मैं आपको फिर आगे की जानकारी देता हूं। तो आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट को देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि छात्रवृत्ति दसमोत्तर छात्रवृत्ति योजना में छात्रों के ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 25 अक्टूबर 2021 एवं संस्थान में आवेदन के अग्रसर की अंतिम तिथि जो है वो 28 2021 तक है। तो 28 दस 2021 तक है, 28 अक्टूबर तक है और आप लोगों की जो फॉर्म भरने की तिथि है वो 25 अक्टूबर है, जो कि निकल चुकी है। तो और भी मैं एक आपको नोटिस दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर आप लोग देखते हैं, मैंने बताया था कि आईटीआई के लिए यहाँ पर ओबीसी वालों को क्लिक करना है। Post matric other than intermediate, जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ देखिए एक मैसेज डिस्प्ले होता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि last date जो है एंडेड फॉर द प्रोसेस, मतलब आपकी last date है वो 25 अक्टूबर थी, अब वो निकल गई है। तो आप लोगों की जो last date है 25 अक्टूबर है वो बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? तो सरकार का देखिए अभी आदेश कोई नहीं आया बढ़ने का। फिलहाल मेरा अनुभव यही है कि आप लोगों की डेट है अभी और बढ़ेगी, क्योंकि अभी तो आईटीआई में एडमिशन ही चल रहा है। जो फोर्थ मेरिट लिस्ट में जिनका एडमिशन होना है उनका एडमिशन ही 30 जो है अक्टूबर तक होगा, तो उनको भी scholarship form भरने का मौका तो मिलना चाहिए। तो आप लोगों की जो है scholarship की अभी डेट बढ़ सकती है, पर ऐसा कोई अभी, अभी आदेश आया नहीं है बढ़ने का, तो अभी तक मैं कोई आदेश नहीं दिखा सकता हूँ, कोई श्योरिटी नहीं दिखा दे सकता हूँ आप लोगों को, पर अपने अनुभव के आधार पर बता सकता हूँ कि अभी scholarship की जो है डेट और बढ़ने की संभावना है। तो आशा करते हैं कि भविष्य में ऐसा कोई लेटर आएगा जिससे आप लोगों को जो है scholarship की फॉर्म की डेट है वो बढ़ाई जाएगी, तो मैं आपको तुरंत सूचना दूंगा, क्योंकि मैं सभी मैं चाहता हूं कि ऐसे छात्र जो मतलब गरीब बैकग्राउंड के हैं तो उनकी जो भी फीस लगी है गवर्नमेंट आईटीआई में या फिर प्राइवेट आईटीआई में, तो वो उनकी रिफ़ंड हो जाए। तो इस जो है scholarship के बारे में जितनी भी जानकारी मेरे गवर्नमेंट आईटीआई में सरकार के द्वारा आएगी मैं समय-समय पे आप लोगों को देता रहूँगा। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, ताकि सारी जानकारी scholarship से रिलेटेड आपको मिलती रहे। आशा करते हैं इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आई आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।